Dear students, Good morning. This video is for LKG of KVD Academy. Subject English. Today's topic, Write the letters in A, B, C order. यहाँ पर 3-3 letters दिये गए हैं. हमें इन्हें A, B, C order में write करना है. A, B, C order का मतलब एंग्लिस alphabet में. कौन सालेटर पहले आता है और कौन सालेटर बाद में आता है. इस हिसाब से हमें write करना है. तो चलिए start करते हैं. यहाँ पर एक example दे दिया गया है. यहाँ पर क्या डिखा हुआ है? F, D, E. अब हमें यह देखना है कि इंग्लिस alphabet में कौन सालेटर सबसे पहले आता है. तो यहाँ पर D सबसे पहले आएगा तो यहाँ पर हम D write कर दिये हैं. उसके बाद कौन सालेटर आएगा? E. तो यहाँ पर E write कर दिये हैं. उसके बाद कौन सालेटर आएगा? F, तो यहाँ पर F, राइट करती है, next, कॉंसलेटर दिये गए हैं, C, S, M, अब हमें यह देखना है, कि सबसे पहले कॉंसलेटर आता है, तो यहाँ पर सबसे पहले कॉंसलेटर आएगा, C, तो यहाँ पर हम C, राइट कर देंगे, उसके बाद कॉंसलेटर आएगा, M, तो यहाँ यहाँ पर राइट कर देंगे, उसके बाद कॉंसलेटर आएगा, S, तो यहाँ पर S, राइट कर देंगे, next, कॉंसलेटर दिया है, E, R, K, तो यहाँ पर सबसे पहले, कॉंसलेटर राइट करना है, E, तो यहाँ पे हम E write कर देंगे, उसके बाद konsolator आएगा, K, तो यहाँ पे K write कर देंगे, उसके बाद konsolator आएगा, R, तो यहाँ पे R write कर देंगे, Next, konsolator दिया हुआ है, N, M, O, तो इसमें सबसे पहले konsolator आएगा, M, तो यहाँ पे M write कर देंगे, उसके बाद konsolator आएगा, N, तो यहाँ पे N write कर देंगे, उसके बाद konsolator आएगा, O, तो यहाँ पे हम O write कर देंगे, नेक्स लेटर कौन सा दिया हुआ है यू डाबलू वी तो इसमें सबसे पहले लेटर कौन सा आएगा यू तो यहाँ पर यू हम राइट कर देंगे उसके बाद कौन सा लेटर आएगा वी तो यहाँ पर वी राइट कर देंगे उसके बाद कौन सा लेटर आएगा, डाबलू, यहाँ पर डाबलू, राइट कर देंगे, नेक्ट लेटर कौन सा लेटर है, जी, बी, एन, तो इसमें सबसे पहले कौन सा लेटर आएगा, बी, तो यहाँ पर बी राइट कर देंगे, उसके बाद कौन सा लेटर आएगा, जी, यहां पर G राइट कर देंगे, उसके बाद कौन सा लेटर आएगा? N, यहां पर N राइट कर देंगे, जिन लेटर को A, B, C ओर्डर में राइट करना था, वो हमने कर दिया है, चलिए एक बार देख लेते हैं, यहां पर F, D, E में क्या होगा? D, E, F, C, S, M में क्या होगा? C, M, S, E, R, K में क्या होगा? E, K, R, M, N, O में क्या होगा? N, M, O में क्या होगा? M, N, O, U, W, V में क्या होगा? U, V, W G, B, N में क्या होगा? B, G, N Thank you